दोस्तों, RCP और KKR के बीच हमको क्या जबर्दस्त मुकाबला देखने को मिला जहां पर RCP एक वक्त इस मैच को हार रही थी लेकिन जैसे तेसे RCP ने मैच को आखरी ओबर तक पहुंचाए दिया आखरी ओबर मैं RCP को जीत के लिए किसम चाहिए थी और करण शर्मा ने पहली गेंट पर मेचले स्टाक को एक सबर्दस छक्का लगा दिया लेकिन मिरी स्टाक ने दूसरी गेंट पर बहत्री वापसी की जहां उन्होंने करण शर्मा को बीट कर दिया हालनकि दूस्तों KKR को लगा कि या उट था लेकिन थर्ड अमपैर ने इसको नट आउट करार दे दिया अब इसके बाद तो करण शर्मा का तूफान देखने को मिल गया स्टाक ये से खतरनाक बॉलर को करण शर्मा ने ऐसे छक्के मारे कि क्यार का खेमा बिलकुल हरान रह गया था उन्हें यकिन ही नहीं हो रहा था कि करण शर्मा जैसा बॉलर ये मैच जिता रहा है लगादार दो शके मारने के बाद करण शर्मा ने मैच को आरसीवी के खेमे में पहुँचा दिया था लेकिन दो गेंदों पर अब तीन रण चाहिए थे